आईफोन 15 प्रो मैक्स लॉंच हो चुका है, फोन की प्री बुकिंग भी शुरू हो गई थी। लोग शौक से आईफोन 15 प्रो मैक्स खरीद रहे हैं। आईफोन निर्माता कमपनी एपल ने हाल ही में अपने एक इवेंट में आईफोन 15 सीरीज को लॉंच किया है। जिसके बाद से ही लोग इसे खरीदने के लिए बेताब नजर आ रहे हैं। देश ही नहीं बलकि दुनिया भर में आईफोन लवर्स के लिए ये बड़े तौफे जैसा हैं। जिसका वे बेसबरी से इंतजार कर रहे थे। लाखों की कीमत में आने वाले इस फोन के लिए लोग लाइनों में लगने से भी बिल्कुल नहीं जिशकते हैं। सोशल मीडिया पर इसी तरह का एक वीडियो इस वक्त खूब वाइरल हो रहा है। जिसमें एक भीखारी आईफोन 15 Pro Max खरीदता नज़र आ रहा है। भीखारी के आईफोन खरीदने वाले इस वीडियो को सोशल मीडिया पर खूब पसंद किया जा रहा है। अब तक लाखों की संख्या में ये वीडियो लोग देख चुके हैं। वाइरल वीडियो में भीखारी ने एक फटा बन्यान और लूंगी पहनी हुई है। उसका पूरा शरीर और चहरे पर कालिक पुता हुआ है। और वो मस्कुराते हुए हाथों में थेला लेकर एक दुकान में एंटर करता है। जब वो वहां पहुँचता आईफ़ों 15 नेने की बात करता है, तो पहला दुकानदार वो फूर्ण उपलवद ना होने की जानकारी देता है। जिसके बाद भीखारी मस्कुराते हुए बाहर आ जाता है। इसके बाद वह दूसरी दुकान में जाता है और दुकानदार से पूछता है कि क्या उनके पास हाल ही में लॉंच हुआ आईफोन 15 प्रो मैक्स का मॉडल उपलब्ध है इसके बाद दुकानदार हाँ बोलता है फिर भीखारी सिक्कों से भरे अपने दोनों थले जमीन पर लग जाते हैं इस काम में घंटे भर का समय लग जाता है रकम पूरी निकलने पर दुकानदार मुस्कुराते हुए नया आईफोन 15 प्रो मैक्स भीखारी को दे देता है इसके बाद भीखारी दुकान में ही उस फोन को अनबॉक्स करता है और सेट अप करता है यह पूरा सीन कुछ लोग कैमरे में भी रिकॉर्ड कर रहे होते हैं इसके बाद भीखारी दुकानदार को बताता है कि यह सब एक प्रैंक है और वो भीखारी भी नहीं है उसने पॉपिलर होने के लिए भीखारी का वेज बनाया है और आईफोन खरीदने आया है इसके बाद दुकानदार हसने लगता है और फिर भीखारी नए आईफोन के बॉक्स को हाथ में लेकर दुकानदार के साथ एक फोटो भी खिचवाता है ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर कूप पसंद किया जा रहा है लोग इस वीडियो को काफी इंटरेस्ट लेकर देख रहे हैं नेटिजन्स का कहना है कि हमें तो पहले से ही पता था कि ये प्रैंक है उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छे रगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल न भूले देश और दुनिया की तमाम खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहे सहारा समय डिजिटर